जॉप बिगें तो एकमपनी वाजनाएक तो होम्री मीटिंग्स के इस ने जाना पसंद कर रहा था और वो जाता था एकमपनी का मतलब वो बिख लो इसका मतलब है किसी के साथ पही पर जाना तो यह कहां जा रहा था यह Home Remittings में जाता था, Accompany, किसी के साथ कहीं, जाना, कहीं जाना, Okay, carrying the TV monitor and helping to set things up, यह TV monitor को carry कर रहा है एक जगा से दूसरी जगा रख रहा है, तर्टीब दे रहा है चीज़ों को, ठीक है, setting things, set things up को मतब तर्टीब दे रहा है, जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, कि वहां पे बहुत सारी चीज़ें, पार्ट्स बिखरे होई थे, तो यह पार्ट्स को उन चीज़ों को तर्टीब दे रहा है, सही से रख रहा है, अपनी अपनी प्लेस पे रख रहा है, The meetings now attracted more than 100 enthusiasts and had been moved to the auditorium of the Stanford Linear Accelerator Center, और यह meetings जो है, home review की meetings जो है, यह आप अपनी तरफ attract कर रही हैं, एक 100 से ज्यादा enthusiasts को, एक 100 से ज्यादा enthusiasts का मतलब होता है, शाहिकीन, जो computer के शाहिकीन है, जो इस technology के शाहिकीन है, machines के शाहिकीन है, शो कर रखने वाले, इनको यह सो हुजे ज्यादा आप जमा हो गए, इनको attract किया, इस meeting मीटिंग ने, और फिर move कर दिया, एक auditorium में, Stanford Linear Accelerator Center के एक auditorium में इनको shift कर दिया, ठीक, enthusiasts का मतलब होता है, शाहिकीन, यह भी रिख रो, शो कर रखने वाले, शो कर रखने वाले, ओके, presiding with a pointer and a free-form manner was Lee, Lee Falcentine, another appointment of the merger between the world of computing and counter-culture. presiding with a pointer, presiding का मतलब होता है, आगे बढ़ना, ठीक है, आगे चलना with a pointer, एक pointer के साथ और free form manner, free form manner के साथ ये था Lee Felsen Chain, इसका नाम याद रख लेना, ये भी एक American engineer था, ये drop out engineer था, और फिर बाद में ये दूसरे काम करने भी चला गया और उसके बाद वापस फिर आ की college join करता है, ये भी American computer engineer है, इसका नाम याद रखना, another employment, ये एक मुझेसिमा बन गया, ये एक नया नमूना बन गया, इसका merger, ये merge करने वाला किसको, technology को और counter culture के लोगों को, दोनों को merge करने का ये एक मुझेसिमा बन गया, employment बन गया, He was an engineering school dropout, ये क्या था, ये engineering school dropout था, dropout मतलब निकला हुआ, जिसने engineering school छोड़ा हो, इसने engineering school छोड़ा था, dropout था, होता है ना, अक्सर क्या होता है, college students में अक्सर ऐसा होता है, आगे सोचते हैं कि यार, आगे life dark में है, future dark में है, इससे better है, पढ़ने से better है कि कोई हम business set कर ले जब business set कर लेते हैं, जब business में भी वो अपना हार मान जाते हैं, तो कहते हैं कि नहीं business तो बाद में भी कर लेंगे, पहले हम पढ़ाई करते हैं, आपस जाके college join करते हैं, या school join करते हैं, study join करते हैं, ऐसे मैंने देखे हैं, बहुत सारे students, कि उनकी 2014-15 batch के students हैं, अभी उनकी graduation complete नहीं है, क्योंकि वो किसी दूसरे काम में फस गए थी, उनकी छोड़ दिया था बीच में, तब उनका yearly होता था, अभी भी वो graduation कर रहे हैं, या अभी भी वो चाहते हैं कि हम graduation करें, ऐसा होता है, तो ये भी dropout student था, a participant in the free speech moment, इतना ही नहीं, ये participant भी रहा है, free speech moment का, free speech moment एक तहरीर चल रही थी, उसका भी एक participant रहा है, and an anti-war activist, और ये anti-war activist भी था, he had written for the alternate newspaper, बाकले बाब, and then gone back to being a computer engineer, इसने पहले newspaper बाकले बाब के बार में लिखना, उसके उस अकबार का लिखना शुरू किया था, news paper लिखने शुरू किये थे, and then gone back to being a computer engineer, उसके बाद ही around his machine afterward, and he would proudly show off his progress, तो वाज जो थे, वो usually शर्मीले थे, ठीकिए, वो meetings में अकसर बात नहीं करते थे, वो शर्माते थे, लेकिन जब लोग उसकी मशीन के इरद इरद जमा हो जाते थे, तो फिर वो बड़े फखर के साथ, proudly वो फिर अपने अपनी progress का, अपनी तरकी का मुझा जाहरा करते थे, show off करते थे, बताते थे कि मैंने इस चीज़ को design किया, इतनी मेहनत की, इसकी functioning यह है, वो उस चीज़ को show off करते थे, Murray had tried to instill in the homebrew and ethos of swapping and sharing rather than commerce, तो मुरी ने क्या कुशिश की, मुरी ने सोचा के homebrew जो है, यह एक ethos का एक ऐसा club बनना चाहिए, कि जहाँ पे swapping होनी चाहिए और sharing होनी चाहिए, swapping का मतलब तबादला, exchange, swapping means exchange, तबादला, इसने यह सोचा, इसने यह कोशिश की, कि इस homebrew को हम क्या बनाए, कि जहाँ पे sharing हो, जहाँ पे तबादला हो, exchange हो, ideas, ethos, इखलाग, share हो, यह exchange हो, rather than commerce, बजाए किसके, बजाए तिजारत के, बजाए ट्रेड के, commerce के, the theme of the club was said, was give to help others, तो was night ने कहा, was ने कहा, कि जो theme of the club है, theme का मतलब मकसद, हम लिखते हैं न, theme किसी poem की, किसी topic की, किसी subject की, तो theme क्या होता है, subject of talk, subject of talk मतलब, बद का मकसद की है, यह जो point होने पड़ीес का मकसद का, यहाँ पी यह ही कि, this club का मकसद क्या था, theme क्या था, इसका, cue to help others, दूसरों को मदद देना, दूसरों को मदद देना, वाल्स का ये कहना है, वाल्स नाय का, कि इस क्लब का मकसद यही था, इसका थीम यही था कि दूसरों को हम मदद दे सके, दूसरों को हम मदद दे सके. It was an expression of the hacker ethic that information should be free and all authority mistrusted. ये एक expression थी ये एक मुझाहिरा था hacker ethic का कि information जो है वो हर किसी को free में मिलनी चाहिए information education जो है वो हर किसी को free में मिलनी चाहिए and all authority mistrusted और हर किसी authority पे हमें एतिमाद नहीं रखना चाहिए और हर किसी authority पे हमें बरुसा नहीं करना चाहिए I designed the apple first because I wanted to give it away for people to other people said wasny we were a free to other people said wasny वोजन्य कहते हैं कि मैं-Apple first for design किया क्यों कि मैं चाहता था मैं देना चाहता था लोगों को I want to give it away for free to other people कि हमें बाकी लोगों और ये vangे में मुफुत में देना चाहता था क creator कि मैं-Apple first for war नाकियोंですか में-बरोस्ट को design मैंने आपल फॉस्ट को बनाया क्योंकि मैं इसको बाकी लोगों तक फ्री में पहुचाना चाहता था तो ये वो नुकताय नजर नहीं था जो बिल गेट्स ने कबूल किया था ठीक है, embrace means कबूल करना and out to means नुकताय नजर ये वो नुकताय नजर नहीं था जो बिल गेट्स ने कबूल किया था तो उसके बाद जब बेसिक एंटरपियर इन्होंने खतम किया, complete किया आलन पॉल ने और बिल गेट्स ने तो ये बिल गेट्स जो है, ये खोब जदा हो गया, अपॉल कम ये मतलब क्या होता है, खोब जदा हो जाना, A, T, B, A, L, E, अपॉल कम मतलब खोब जदा, डर जाना, खोब जदा, तो ये डर गई है, खोब जदा हो गए, कि members जो है, अपॉल कम्यूटर क्लब के, वो क्या करें, वो कॉपीज बना रहे हैं, इस अलटायर की, मशीन की, और एंड शेरिंग इट विदाउट पेंग ही, और उसको पे करने के बगएर ही शेयर कर रहे हैं, एक दूसरे तक वो पहुचा रहे हैं, मावजा लेने के बगएर ही, payment ले लेने के बगएर, so he wrote, what would become a famous letter to the club, तो उसने लिखा, जो की बाद में एक famous letter बन गई क्लब के लिए, क्या, as the majority of hobbyists must be aware, इसने लिखा, कि majority hobbyists की, शोकीनों की, मशीनों के शोकीन जो है, उनकी majority जो है, उनको बाख़बर रहना चाहिए, उनको ये मालूम होना चाहिए, क्या, क most of you steal your software, कि आप में से बहुत सारे ऐसे हैं members, जो अपना software steal कर रहे हैं, अपना ही software चोरी कर रहे हैं, is this fair, और note of integration रखा, question mark साथ में रखा, लिखा कि is this fair, क्या ये सही है, क्या ये ठीक है, one thing you do is prevent good software from being written, और लिखा कहा, कि एक चीज जो आप करते हो, जो आप रोकते हो, क्या किसे है, आप खुद को prevent करते हो, रोकते हो, mbda की एक investment art, to do professional work for nothing, कहता है, इन्हें पूछता है फिर से, फिर से question mark, फिर से sवाल करता है इन्हें, कहता है कि who can afford to do professional work for nothing, कौन professional work nothing के लिए, यानि कि कुछ free में करना चाहेगा, professional काम कौन free में करना चाहेगा, कौन इस professional काम को afford क करेगा फ्री में करना I would appreciate letters from everyone who wants to pay up कहता है कि मैं सारी letters को मैं सब के letters को appreciate करूंगा from anyone who wants to pay up जो pay करेंगे जो copies लेंगे लेकिन जो pay करेंगे जो कीमत अदा करेंगे मैं उनकी letters को appreciate करूंगा Steve Jobs similarly did not embrace the notion that was nice creation be it a blue box or a computer wanted to be free तो Steve Jobs का भी यही नुक्ते नजरिया था यह भी चाहते थे यह भी इस बात को कभूर नहीं करते थे कि was nice जो भी बना रहे वो फ्री में उसे बेचे चाहे फिर वो blue computer हो blue box या फिर computer हो कुछ भी हो वो से free में उसे नहीं बिकना देते थे वो से free में आगे नहीं जाना देना चाहते थे ठीक है Steve Jobs का और Bill Gates का दोनों का नुक्ते नजरिया दोनों के ख्याला दोनों की thinking सेम थी so he convinced was nice to stop giving away copies of his schematics तो इसने was nice को काईल किया इसने convince किया इसको मनाया कि भाईया आपको आपने schematics यानि कि अपने copies जो है free में नहीं बांटनी है ठीक है यह आपको free में नहीं देनी है यह बंद कर आप free में इनको बांटना इस चीज़ के लिए agree कि इस चीज़ के लिए राजी कि यह स्टीव जो आपसने किसको वाजनाई को schematics का मतलब क्या होता है copies ठीक है जो features हमें दिखाते हैं जो हमें इसके features किसी चीज़ के features दिखाते हैं लेकिन उसका पूरा जो detail होती है वो उसमें नहीं होती है ठीक वो सिर्फ features दिखाते है schematics copies मालों most people did not have time to build it themselves anyway और बहुत सारे लोगों को time नहीं था कि वो खुद उसको बना सके उस copy को यह उस चीज़ को खुद बना सके invent कर सके यह बहुत सारे लोगों के पास time नहीं था तो जाहिर सी बात है कि लोगों के पास time नहीं है लोगों के पास वो चीज़ें बनाने का invent करने का जरिया नहीं है resource नहीं है time नहीं है यह वो ability नहीं है skill नहीं है तो फिर वो खरीदने के लिए मजबूर हो जाएंगी जब खरी देंगे तो वजनाई के लिए स्टीव जॉबस के लिए बाकी जो भी मेंबर से उनके लिए पैसा आना शुरू हो जाएगा तो यही कंसेप्ट था किसका स्टीव जॉबस का जॉबस आर्ग्यूट तो जॉबस ने दलील देना शुरू किया जो आप उसने आर्ग्यू किया, क्या कहा, वाइडोंट वी बिल्ड एंड सेल प्रिंटिड सर्केट गोड्स तु देम, कहा कि क्यों ना हम बनाए, बिल्ड करे, और सर्केट गोड्स बनाए और फिर उनको प्रिंट करके हम उनको बेचे, हम क्यों ना एक बिजनिस स्टार्ट करें, क्यों ना हम उनको बेचे, ये किसका खयाल है, ये किसका आइडिया है, ये स्टीव जॉब्स का आइडिया है, इट वाज अग्जम्पल अप दियर सिम्बयासिस तो ये भी एक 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 अग्जम्पल है इनके सिम्बयासिस की, किस-किस की Was Knight की और Steve Jobs की Symbiosis का मतलब क्या होता है? एकिसम की relation Symbiosis का मतलब होता है relation ठीक है? आपने Lower Classes में या फिर कहीं पे Biology में पढ़ा होगा Symbiotic Relationship होती है दो जानवरों की ठीक है? दोनों को जहां पर लेकिन याई भी याद रखना है कि Symbiotic Relationship उसको कहेंगे मैं यहाँ पर आपको वो नहीं पढ़ा रहा हूँ वो याल जी नहीं पढ़ा रहा हूँ लेकिन कंसर्ट दे रहा हूँ ठीक है सिंबोयोटिक रिलेशन्शिप जहाँ पर दोनों को फायदा मिलता हो आपने देखा होगा कवा गाई के उपर बैठा होता है या कोई चुडिया गाई के उपर बैठी होती है गाई क्या किरती है गाई गास खाती है गाई के मदन पे वो कीड़े होते हैं चुडिया वो कीडे खाती है और गाय उन कीडों से बच जाती है, चुडिया को गजा मिल जाता है और गाय बच जाती है, उसका बलड जो सक रही होते हैं वो कीडे, वो खा लेती है कुण चुडिया, तो धोनों को फायदा मिलता है, इसको हम symbiotic relationship कहते हैं, इसी तरह बहुत सा तो वोजनाइक का कहते हैं, कहते हैं कि हर बार जब भी में कुछ बनाऊंगा, कुछ अच्छा डिजाइन करूंगा, आइवुट का मतलब यह अभी किया नहीं है, करेगा, जब भी अच्छा कुछ करूंगा, तो स्टीव जाब्स हमारे लिए पैसा बनाने का रास्ता तलाश करेगा, कैसे पैसा हैगा, जो मैं मैं मत बनाऊंगा, मशीन बनाऊंगा, कॉपी बनाऊंगा, उन्हीं बेचना किसका काम है, स्टीव जाब्स का पैसे बनाना स्टीव जाब्स का काम है, यह वोजनाइक का कहा है, वोजनाइक अडिमिटेड दाट ही, वोजनाइक अडिमिट को बनाऊं और फिर बेचूं मैं स्टीव जॉब्स के बगार ऐसा नहीं कर सकता था मैं अपने दम पे अपने दम पे ऐसा नहीं कर सकता था it never crossed my mind to sell computers कहता है कि मेरे mind में कभी आया ही नहीं मेरी एक खोपड़ी मेरे दिमाग में यह कभी आया ही नहीं कि में computers को बेचूं बना के फिर इनको sell करूं बेचूं it was Steve who said तो कहता है कि यह स्टीव ही है यह स्टीव जॉब्स ही है जिसने मुझे कहा क्या कहा let's hold them in the air and sell a show कहता है कि स्टीव जॉब्स ने मुझे कहा कि चलो कुछ computers कुछ copies हम लटकाते हैं air में हवा में और हम बेचते हैं कुछ हम बेचते हैं देखते हैं ट्राइ करते हैं कि business कैसा चलता है jobs worked out a plan to pay a guy he new at Atari to draw the circuit boards and then print up 50 or so तो jobs ने एक plan किया jobs ने क्या किया जॉब्स एक शखस को एक आदमी को एक guy को जानता था शायद ही इसका रिष्टदार था या फिर कोई दूसरा था Atari में इसको जानता था उसको पहले ही पैसे दे दिये अधाईगी कर दी क्या कहा कि circuit boards आपको ड्रा करने और फिर पचास या पचास से ज्यादा उनको प्रिंट करना है क्या करना है circuit boards ड्रा करके पचास या पचास से ज्यादा आप प्रिंट करो that would cost about one thousand dollar कहता है कि उसका खर्चा लगबग कितना आ सकता था एक हजार डॉलर यह estimation है कि इतना खर्चा इसका आना था प्लस the fee tip the designer और designer की भी fees आ सकती थी उसकी भी tip आ सकती थी टीप मतब tip transfer price ठीक है जैसे हम जो जाते हैं होडिल में waiter क्या गरता है हमारे लिए खाना लाता है तो हम उसको tip देते हैं वह वह tip नहीं और TIP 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 hai transfer price कि वह transfer करता है एक table से दूसरे table डीक को transfer करता है यहां बह सकता है नहीं manager नहीं बह सकता है उसको transfer प्राइस का उबber से estimation था कि वन थाउजन डॉलर्स खर्चा लागत आ सकती हमारी 50 या 50 से थोड़ा ज्यादा ये सर्केट बूर्ट को प्रिट करने का दे कुट सेल थेम फॉर्टी डॉलर एपीस एंड परहब्स किलियर प्रॉफिट आफ सावल हंड़ डॉलर कहता है कि हम इसको 40 डॉलर का हम एक पीस बेचेंगे और हम लगबग 700 डॉलर का मुनाफ़ा कमा लेंगे ये एस्टिमेशन है इनकी कि हम 40 डॉलर का एक पीस बेच कर हम लगबग 700 डॉलर कमा लेंगे मुनाफ़ा कमा लेंगे ये नफ़े की बत है वाजनाइक वाज़ दॉबिएस थोड़ा दॉबिएस मतलब शक था उसे कि हम यह सारे बेच देंगे जितरे भी हम प्रेंट निगा लेंगे हम सब उनको सेल कर देंगे बेच देंगे I did not see how we how we would make make our money back he record लेकिन क्याता है कि I did not see how we would make our money back कि मैंने यह नहीं देखा मैंने यह नहीं सोचा कि हम अपना पैसा वापस कैसे लाएंगे हम अपना पैसा वापस कैसे लाएंगे ही रिकार यह इसे बाद में याद आता है ठीक है क्यों तेको अक्सर क्या होता है जब इनसान मॉटिवेट हो जाता है बिजनिस करने के लिए कोई दंदा शुरू करता है पैसा जब फसाद देता है वहाँ पैसा लगा देता है He was already in trouble with his landlord for bouncing checks and now had to pay each monthly cash. Already, पहले से ही वो परेशानी में था, इस परेशानी में मुबतला था, कि उसका जो landlord था, मकान मालिक था, उसके साथ मसला था bouncing checks का. Bouncing checks मतलब ये checks दिया करता था उसको, monthly जो fee आती थी, rent आती थी, उसके बदले check देता था, वो पैसे रिकाल देता था. लेकिन अब वो checks bouncing checks है, bouncing checks मतलब खाली checks है, अब इसके account में पैसे ही नहीं है, तो ये तो checks दे रहा है, लेकिन आगे पैसे नहीं है, तो मकान मालिक परिशानी उठाएगा ना, वो इसके साथ पंगड़ा तो करेगा, and now have to pay each month in cash, आपको ये agreement होता, landlord के साथ कि भईया, हर मन्थ, हर महीने आपको cash देना पड़ेगा, आपको rent cash में देनी पड़ेगी, वरना आपको दफा होना पड़ेगा, ये वोजनाय कहा रहा है कि ये मेरा मसला था पहले से ही, और अब मैंने पैसे और फसा दी, पहले इंवेस्टमेंट कर दी, अब हमारा estimation है कि साथ को कह मुनाफ़ा कमाएंगे, लेकिन बाद में ये लेकर, bouncing checks लेकर फिर रहा, home फिर रहा था, तो household ने उसको भी लिकाल दिया, कहा कि वह ये आपको नकत cash देना पड़ेगा, इसके बगार Steve Jobs की भी बहुत सारी परेशानिया थी, वह हम आगे देखेंगे, ठीक है, तो jobs को ये पता था, कि वोजनाय को कैसे appeal करनी है, वोजनाय क इसकी shop खोलेंगे, तो पैसे कमाएंगे, मैं इस पे यकीन ही रखता हूँ, लेकिन इतना पता है, कि that they would have a fun adventure, कि हमारा fun adventure होगा, हम company खोलेंगे, पैसा invest करेंगे, लेकिन हमारा adventure होगा, ये किस की सोच है, ये Steve Jobs की सोच है, even if we lose our money, we will have a company, sad jobs as they were driving in his Volkswagen bus, तो ये Volkswagen bus, Steve Jobs की, इसकी Volkswagen bus थी, इसमें drive कर रहे थे, सफर कर रहे थे, चला रहे थे, उसमें बैठकी इसे कहता है कि, planning कर रहे हैं कि अगर हम अपना पैसा खो भी देते हैं, अगर हम अपना पैसा खो भी ते, lose कर देते हैं, लेकिन फिर भी हमारी तो एक company होगी, क्या कहता है, हमारी सोच रखन ठीक है, यह सफर कर रहे थे, Volkswagen bus में, Steve Jobs की bus थी, for once in our lives, we will have a company, कहता है कि, एक बार हमारी सिंदगी में फिर भी company तो होगी, हम भी एक company के मालिक रहेंगे, this was enticing to wasnaik, even more than any prospect of getting rich, तो कहते हैं कि यह ज्यादा ही enticing के लिए है, enticing मतलब दिलकश, interested, ठीक है, यह ज्यादा पुर्जोश, खुश करने वाली बात थी वाजनाएक के लिए, क्योंकि दोनों की thinking क्या है, same है, में पहले ही कहा कि वो दोनों, इनकी, क्या symbiotic relation जैसी है, तो एक दूसरी के ओपर dependent है दोनों की लगबख thinking जो है, enticing means, दिलकश, यहां interesting, दिलकश, यह बात दिलकश थी वाजनाएक के लिए, और यह राजी हो गया, even more than any prospect, किस चीज़ के लिए, यह बी, यह चाहते थे, कि वाजनाएक भी चाहता था कि मेरे भी एक company हो, इसका यह prospect नहीं था, इसका यह नजरिय नहीं था कि में अमीर बनू, उसके बज़ाए, अमीर बनने के बज़ाए, यह चाहता था कि मेरे भी एक company हो, बिलकुल इसी स्टीव जॉब्स की दरा, ठीका, he recalled, I was excited to think about us like that, कहता है कि मुझे याद है, कि में excited था, में भी चाहता था कि में भी ऐसा ही बनू, मेरे भी एक company ह वजनायक की से कहता है कि में भी चाहता हूँ कि में भी ऐसा ही बनू, to be two best friends starting a company, कि दो अच्छे दोस्त, दो बहतरीन दोस्त एक company को start करे, दो बहतरीन दोस्तों के लिए company बने, वाव, कहता है कि वाव, कितना अच्छा रहेगा, I knew right, done that, I had do it, how could I not, कहता है कि वाव, कहता ह कि में जानता था, I knew right, कहता है कि में सब कुछ सही तरह से जानता था कि में कर सकता हूँ, तो फिर में क्यों ना करता, अगर में सब कुछ जानता था कि में कर सकता हूँ, तो फिर में क्यों ना करता, यो वजनायक कह रहे है, in order to raise the money they needed, वजनायक sold his HP 65 calculator for $500, though the buyer ended up stiffing him for half of that, तो देखो क्या हुआ, अब company खड़ी करनी है, पैसा तो लगेगा, खर्चा तो आएगा, ठीक है, money जो जरूरत इनको थी, money की, तो इसका बंदोबस्त करने के लिए वजनायक थे क्या किया, अपने HP calculators को बेचा, 65 HP calculators को बेचता है, वो $500 में, कितने डालर में, $500 में, लेक कीमत थी $500, यहने कि अब हाफ कीमत देता है, और हाफ का वो गोटाला कर जाता है, चीट करता है, Stephen, लिख लो, चीट करना यहां, इंकार करना पैसा देने से, यह इंकार कर रहा है इसको, चीट कर रहा है, कोई खराबी बता रहा होगा, कि आपके calculators में खराबी है, यह काम नहीं करें, calculation सही नहीं दे रहे हैं, इसलिए उसका पैसा वो खा जाता है, हाफ पैसा वो दबा जाता है, और कि अगर यह पैसा अभी एक calculators बेच कर नहीं लेता है, अगर इसके पास अभी पैसा नहीं आता है, तो अभी यह company start नहीं कर पाएगा, तो यह गाटे पे calculators को बेच देता है, फारिस पार्ट, जॉब सोल, इस वोक्स्वागन बस फार, फिटीन हंड़र डॉर्स, तो यह तो हो गया, किस का शियर, अभी तक वोजनाइक था, वोजनाइक ने अपने calculators बेचे, अपना शियर निकाल लिया, अपना हिसा निकाल लिया, अपना हिसा निकालने के लिए, उसको बेच देते हैं, कितने में, वो भी, फिटीन हंडर डॉलर्स में, फिखो आगे क्या होता समय, वग्सवएगन बस जो चलाते थे यह उसको बेच देते हैं, फंध्रासो डॉलर में, अपना हिसा देने के लिए, but the person who bought it came to find him two weeks later and said the engine had broken down and Grabz agreed to pay for half of the divorces तो दो हफते गुजरने के बाद जो खरीदार होता है जो लेने वाला होता है वो वापस इस टी जॉब Caroline के बाँस आता है और कहता है क्याता है बहुत है इसका अपने ब्स दी है इसका engine बेकार है इसका engine खराब है इसका engine टूटा हुआ है तो ये मेरे को नहीं लगेगी वह ये तू ले ले मेरे को अपने पैसे वापस दे दे या फिर एक काम कर या फिर ये agreement कर ले कि तू जो rapiers लगेंगे इसको rapiers मतलब संबालने का खरचा जो आएगा वो half तुझे देना पड़ेगा जो हमने ताई कीमत की हुई यानि कि fifteen hundred dollars में से आपको बाकी half देना पड़ेगा rapiering का खरचा तो हो गया ना क्या इसके साथ भी पंगा और वजनाएक दोनों साथ पंगा ये दोनों लफंगे दोनों चापुलूसी बास दोनों में क्या किया अपनी ये चीज़ें बेच डाली और थोड़े बहुत पैसे जमा कर लिए स्टीव जॉब्स एग्री हो जाता है उसको वो half payment देता है rapierment के लिए और half ले लेता है but the person and jobs agreed to pay for half of that despite these little setbacks they now had with their own small savings thrown in about $1300 in working capital that design for a product and a plan कैते हैं कि इन सारे setbacks के बावजूद सारे रिकावटे जो आई उनके बावजूद वो उनको साइड में रखके setbacks setback का मतलब के बता है रिकावटे रिकावटे इस सारी रिकावटे जो Steve Jobs score वोजनाई को आई उनके बावजूद उनको काट गए अब इनके पास क्या बचता है they now had क्या के इनके पास saving thrown in about $1300 यानिकी रकम जो है इनकी बचत जो है वो working capital $1300 है in working capital ठीक है or the design for a product जो product अभी भीचेंगे जो बनाएंगे company जिस पे चलेगी उसका design है इनके पास ठीक है design है इसके पास and a plan वो बड़ी चीज जो इनके पास है वो है plan इनके पास plan है कि हमें क्या करना है plan तो सभी के पास होता है design a product है और इनके पास network जो है वो $1300 है they would start their own computer company अब वो अपनी computer company start करेंगे अपनी computer company start करेंगे तो इतनी मुश्किलें इतना face करने के भावजूद भी वो पीछे नहीं हटते हैं अपनी computer company को start करते हैं तो यह हमने end किया homebrew computer club उमीद गता हूँ कि पढ़ने में मजा आया होगा कुछ सीखा होगा आपने मैंने भी बहुत सारा सीखा आपको पढ़ने के साथ-साथ ठीक है तो कल की वीडियो यह जोड़ी वीडियो आएगी तो apple is bottom एक topic रह गया इस पहले वाले थोड़ा सा dry lengthy है मैं आपको आपके लिए आसान बनाने की कुशिश कर रहा हूँ हर बार वस आपको क्या करना है सबस्काइब करना चैनल को अपने दोस्कों के साथ शेयर करना है जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना में मॉटिवाइट हूँगा अतनी जल्दी में आपका सिल्वस कवर करूँगा उतनी बहतर वीडियो में आपके लिए बना सकता हूँ आप में चेक करता हूँ यूट्यूब स्टूडियो में जाके 80% जो है वो नॉन सबस्क्राइब वर्स हैं मतलब वो देख रहे हैं और वो एक ही बार नहीं रिटर्नी विवर्स हैं वो बार बार देख रहे हैं वो बार बार देख रहे हैं एक बार आप ने उपन किया वीडियो वो एक वीव मिलेगी 10 गंटे के बाद या एक दूसरे दिन के पाद उसी वीडियो को देखूँगे वो दूसरी वीव नहीं मिलेगी बलकि वो return view मानी जाती है कि आप उस वीडियो पे बार बार आ रहे हैं देख रहे हैं, पार्टस में डिवाइड करके देख रहे हैं लेकिन चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया इस सम्हाव आउफुल, डी मॉटिवेटिंग तो आपको चाहिए कि आप थोड़ा support दें ताकि हम भी grow हो सकें, हम भी आपके लिए अच्छी contents लेते आए और आपका भी फाइदा हो, सबका फाइदा हो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए, खुदा हाफिस